है। ऐसा नहीं होना चाहिए। पहले उसका जांच होना चाहिए कि असली दोषी कौन है, कहाँ से ये घटना घटी, किसने उसका शुरुआत किया, वहाँ तक सरकार को जाना चाहिए, तभी न्याय मिलेगा, नहीं चाहिए और उसको सजा देने की कोशिश करनी चाहिए सरकार को।
नहीं तो सर ये जो न्यायिक कार्य अभी चल रहे हैं उससे कितने संतुष्ट हैं आप लोग?
ये आज के दिन ये जो न्यायिक कार्य चल रहे हैं, ये सारे कार्य सरकार के दबाव में चल रहे हैं। सरकार एक तरफा काम करना चाह रही है और कर रही है।
कहाँ लग रहा है सर?
हम लोग इन लोग इन लोगों के साथ दो आदमी हैं, यादव हैं, इसमें कोई जातीय ऐसी बात
प्रेम आरोपी है जो प्रेम यादव का हत्या किया है, उसको जांच किया जाए कि उनकी हत्या कुछ लोग को घर से ज़बरदस्ती उठाकर प्रशासन के लोग ले जाकर बंद कर दिए। स्वच्छता पूर्वक जांच किया जाए, जो जिसमें दोषी पाया जाए।
जय हिंद, आप देख रहे हैं Abc Hindustan और मैं हूं कुमार बबलू। तो साथियों देख रहे हैं अभी हम प्रेमचंद यादव जी के घर के सामने खड़े हैं और यहाँ पे तमाम नेता कंटिन्यू आ रहे हैं, उनसे हम लगातार बातचीत कर रहे हैं और जो न्यायिक कार्य चल रहे हैं उससे क्या सभी खुश हैं, इन सभी चीज़ों पे आज हम बातचीत करेंगे। सर क्या नाम होगा आपका?
राजेंद्र प्रसाद गुण मेरा नाम है।
जी आ, सर अपना परिचय बता दें, किस पद पे हैं और किस पार्टी से हैं?
मैं ये मैं आदिवासी गुण महासभा का जिलाध्यक्ष हूँ और समाजवादी पार्टी का पूर्व अनुसूचित जात जनजाति का भी जिलाध्यक्ष हूँ।
जी सर ये जो आप देख रहे हैं दुबे परिवार और यादव परिवार में हत्या हुआ है, इस पे सर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, घटना तो बहुत दुखद हुआ है, शर्मनाक घटना है, शर्मनाक घटना है, घटना होना नहीं चाहिए इस तरह से। लेकिन हम यही मांग करेंगे शासन प्रशासन से कि इसमें निष्पक्ष जांच हो, जो दोषी हो उसको दंड दिया जाए, बस।
हम्म, जी सर जो ये न्यायिक कार्य चल रहे हैं उससे संतुष्ट हैं आप लोग?
उससे हम लोग संतुष्ट हैं।
क्यों सर, कहाँ कमियां दिखाई दे रही हैं?
कमियां ये दिखाई दे रही हैं, कुछ लोग को घर से ज़बरदस्ती उठाकर प्रशासन के लोग ले जाकर बंद कर दिए हैं।
हम्म,
स्वच्छता पूर्वक जांच किया जाए, जो जिसमें दोषी पाया जाए उसको नियम नियमित कार्रवाई किया जाए। इसीलिए हम लोग संतुष्ट नहीं हैं। अगर प्रेम यादव की हत्या नहीं हुई होती तो इतना बवाल भी नहीं हुआ होता। जो मेन आरोपी है, जो प्रेम यादव का हत्या किया है, उसको जांच किया जाए कि उनकी हत्या कौन किया। अगर उनकी हत्या नहीं हुई होती तो ये सब सारे बवाल नहीं हुए होते। तो जो जो मेन जड़ है उस जड़ को पहले खोदा जाए। और मैं शासन प्रशासन से कह रहा हूँ कि जे अगर अनुचित होगा तो हम लोग समाजवादी पार्टी के नेता हैं, हम लोग हम लोग नींद हराम कर देंगे, हम लोग गलत काम नहीं होने देंगे।
अच्छा, बुलडोजर चलने की बात आ रही है, क्या लग रहा है बुलडोजर चलना सही है?
ऐसा है बुलडोजर की बात है तो बुलडोजर इनका अगर पैमाइश सही से करा लिया जाए, अगर अनुचित हो, अगर अनुचित हो तो जो है कि बुलडोजर चलाया जाए, नहीं तो उचित हो उस पर न कोई कार्रवाई किया जाए। हमारा यही कहना है।
जी जी।
हाँ।
तो सर आप लोगों ने कुछ ये जो पीड़ित परिवार है इस समय काफ़ी दुख में है और कोई सहयोग राशि आपने कुछ दी है कि नहीं?
नहीं, अभी हम लोग कोई सहयोग राशि नहीं दिए हैं। पार्टी के लोग हैं, बड़े वरिष्ठ नेता हैं, जिला अध्यक्ष हैं, ये लोग जिस हिसाब से काम करेंगे हम लोग तैयार हैं करने के लिए। जो भी सहयोग होगा हम अपने जो नेता हमारे बड़े नेता हैं पार्टी के, संगठन के माध्यम से हम लोग करेंगे।
संगठन के माध्यम से करेंगे।
न्यायिक मा-, न्यायिक अगर मांग की बात की जाए तो क्या न्यायिक न्याय चाहते हैं आप लोग?
न्याय की बात यही है, जैसे उनके प्रेमचंद के भाई राम जी थे नहीं और तमाम लोग हत्या में थे नहीं और उनको नाम डाल दिया गया। तो और, और मतलब और इसको जो है ये लोग दूसरा रूप देना चाहते हैं। तो न्याय सचमुच इसका जांच हो, कायदे से जांच हो और जांच करके जो है इसको इसकी कार्रवाई किया जाए और उचित कार्रवाई किया जाए।
अच्छा सर, मेरा एक और सवाल रहेगा, ये आखिरी सवाल है।
हम्म।
कुछ लोग जाति विशेष को लेकर के इस मुद्दे को बना दिए हैं, तो सर इस पे क्या कहेंगे?
देखिए, इसमें जाति मुद्दा कोई नहीं है। ये ये हरिजन के अध्यक्ष हैं, ये गौड़ महासभा के अध्यक्ष हैं, ये नाई महासभा के अध्यक्ष हैं।
जी।
हम लोग इन लो, इन लोगों के साथ दो आदमी हैं, यादव हैं। इसमें कोई जातीय ऐसी बात नहीं है।
सर जो ऐसे लोग हैं उन्हें क्या कहेंगे जो ऐसे वक्तव्य का प्रयोग कर रहे हैं Social Media पे?
वो गलत कर रहे हैं।
जो ऐसी बात कर रहे हैं, जातिवाद की बात कर रहे हैं, सांप्रदायिकता की बात कर रहे हैं, वो असामाजिक हैं, वो मानवता के विरोधी हैं, मानव के दुश्मन हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। दोनों परिवार पीड़ित है, दोनों को सांत्वना देना चाहिए। और असली दोषी कौन है, किसने ये कुकृत्य किया, वहाँ तक सरकार को पहुँचना चाहिए और उसको सजा देने की कोशिश करनी चाहिए सरकार को।
सर ये जो न्यायिक कार्य अभी चल रहे हैं उससे कितने संतुष्ट हैं आप लोग?
ये आज के दिन ये जो न्यायिक कार्य चल रहे हैं, ये सारे कार्य सरकार के दबाव में चल रहे हैं। सरकार एक तरफा काम करना चाह रही है और कर रही है।
कहाँ लग रहा है सर सरकार एक तरफा काम कर रही है?
एक तरफा सरकार काम इसलिए कर रही है कि जो निर्दोष हैं, जो घटना के दिन नहीं थे, उनको ज़बरदस्ती उठाकर, घरों से उठाकर, रास्ते से उठाकर जेल में बंद किया गया है। ये है अन्याय, ये न्यायिक काम कार्य के विरुद्ध है। ऐसा नहीं होना चाहिए। पहले उसका जांच होना चाहिए कि असली दोषी कौन है, कहाँ से ये घटना घटी, किसने उसका शुरुआत किया, वहाँ तक सरकार को जाना चाहिए, तभी न्याय मिलेगा, नहीं तो न्याय इस सरकार में संभव नहीं है।
जी जी जी। जी बिल्कुल सर, आपने सही कहा। पहले इस घटना की जांच होनी चाहिए, फिर उसके बाद से न्यायिक जो प्रक्रिया है उसे आगे बढ़ाना चाहिए। बाकी आप क्या सोचते हैं इस घटना को लेकर के, आप हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ की पल पल की खबर पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।